दोस्तो आप दुनिया में ऐसे ऐसे पसु पक्षी के एसपेसिज देखे होंगे जो अपनी खास वजों के कारण जाने जाते हैं आज हम आपको दुनिया के सबसे खतरनाग पक्षचों के बारे में बताने वाले हैं इन पक्षियों के हमले काफी जान लेवा होते हैं जिन में इनसानों की जान तक जा सकती है अगर गलती से भी ये पक्षि किसी के पीछे पर जाए तो इन से पीछा चुरवाना ना मुनकिन है कई मरतबा तो इनके हमलों में इनसानों की जान तक चली गई है आईए जानते हैं दुनिया के साथ सबसे खतनाक पक्षियों के बारे में सीगल आम तोर पर समुद्र के किनारों पर सिकार की तलास में रहते हैं और देखने में एकदम प्यारे और भोले भाले लगते हैं लेकिन इनके सिकार लोग ही जानते हैं कि यह कितने तेज और खतरनाक हो सकते हैं आम तोर पर यह इनसानों पर हमला नहीं करते लेकिन अगर आपके हाथ में कोई भी खाने की वस्तु है तो और आप इनहीं के इलाकों में हो तो यकीन मानिये आपका खाना छीने जाने के पूरे चांस है और आप इनके गोशले के पास जाने की कोशिस करते हैं तो यह आपको घायल भी कर सकता है हेरिंग गूल को बहुत ही आकरमक पक्छी मानी जाती है और यह अन पक्छियों और जानुरों से भी लड़ने के लिए बदनाम है आम तोर पर यह कूरे के धेर और कवार इलाकों के आसपास पाया जाता है जहां यह इनसानों से भी खाना छिनने से बाज नहीं आते इसे दुनिया में सबसे ज़्यादा इनसानों पर हमला करने वाला पक्छी माना जाता है इसकी छोपिट के पंकों का फैलाव बलेड जैसे चोंच और पाइने पंजे किसी को भी बुरी तरह से घायल कर सकते हैं गिध बरे और विसालकाई पक्षी होते हैं जो मरे हुए पसूँ के मांस पर जिवित रहते हैं गिधों की चोंच और पंजे बरे ही पाइने और तेज होते हैं जो पस्वों की मोटी से मोटी खाल को भी असानी से फार कर उसका मांस निकाल लेते हैं आम तोर पर यह जिन्दा जानवरों और मनुसों पर हमला नहीं करते लेकिन ऐसी भी कुछ घटनाएं हैं जिन में इंसानों के उपर हमलों का जिक्र है नमबर फोर इगल यह दुन्या का संदार सिकारी पक्षी माना जाता है जो किसी भी जानवर या इनसान को समान रूप से नुकसान पहुचा सकता है बहुत ही तेज आखे मजबूत पंजे और पैने चोंच इसे दुन्या का बेहतरीन सिकारी बना देती है और यह लगभग 4 किलो तक वजन असानी से लेकर उर सकता है आम तور पर इन्हें इनसानों पर बहुती कम हमला करते हुए देखा गया है लेकिन ऐसी बहुत सी रिपोर्ट है कि इन्होंने इनसानों पर हमला कर उन्हें घायल कर दिया लेकिन कुट्ते छोटे भालू पहारी बक्रियां आदी इनके सिकारों में से है बांज को सभी जानुरों और पक्छों में बुद्धिमान और सातिर माना गया है इस पक्छी की आखें और पंजे बहुत तेज माने जाते हैं और यह हवा में ही सिकार करने के लिए मसूर है यह अपने सिकार का पीछा कर सकता है और उसे मारने के लिए बकाइदा योजना तक बना सकता है इसके बारे में कहा जाता है कि यह इनसानों पर तब ही हमला करता है जब वह इसके घोशले तक पहुँशने की कोशिस करते हैं लेकिन इस पक्षी कावार बहुत ही तेज और घातक होता है सुतुर मुर्ग दुनिया के सबसे बड़े पक्षी माने जाते हैं जिनकी उचाई 9 फीट तक और वजन 158 किलो तक हो सकता है और यह 48 किलो मीटर परती घंटा की रप्तार से 10 किलो मीटर तक भाग सकते हैं इनकी टांगे इतनी मजबूत होती है कि किसी भी जानवर को ठोकर मार कर मार सकते हैं और इसके अलावा इनके पंजे इतने तेज होते हैं कि इनसान के सर में एक ही बार में छेद कर सकते हैं और रीट की हड़ी तोर सकते हैं इसलिए सुतुरमुर्ग को दुन्या का दूसरा सबसे खतनाग पक्षी माना जाता है नमबर वन कैसोवरी कैसोवरी पक्षी बहुती बरा और खूनी पक्षी माना जाता है जिसके सर पर कलगी होती है यह पक्षी सुतुरमूरी की तरह करीब 6 फिट उचे और 58 किलो वजन तक हो सकते हैं तथा कैसोवरी के पैर भी काफी मजबूत माने जाते हैं और इनके पंजे लगभग 5 इंच चाकू की तरह पैने और लंबे होते हैं इस पक्षी को 2007 के Guinness Book of World Record में दुनिया का सबसे खतनाग पक्षी में घोशित किया जा चुका है और अंगनित इनके हमलों से घायल हो चुके हैं इसके हमले इतने भयानक होते हैं कि एक ही बार में खाल को चीर कर अंदर का मांस बाहर निकाल देता है आम तोर पर यह पक्षी बि कि बागने में भलाई है।